जय हिंद बच्चों, नमस्कार। NEET स्टूडेंट्स को लेके एक बहुत बड़ी मुहिम Ndtv ने चलाया है, खासकर वैसे बच्चों के लिए जिन बच्चों को छत्तीसगढ़ में NEET एग्जामिनेशन के दिन में गलत पेपर दिए गए। और आपको मैं बताऊँ कि Ndtv ने इसे स्पेशली काफ़ी अपने चैनल्स के माध्यम से, अपने प्लेटफॉर्म के माध्यम से उसे काफ़ी आवाज़ दे रही है। और इसी सिलसिले में मैं आप लोगों से ये बात बताना चाहता हूँ कि Ndtv ने खासकर छत्तीसगढ़ के उन तमाम बच्चे जिन्होंने NEET 2024 में फिफ्थ मई को एग्जाम दिया था, दरअसल उनके साथ हुआ क्या कि तीन सौ इक्यानवे, थ्री नाइंटी वन स्टूडेंट्स को Ndtv ने उसके लिए प्लान किया है। उस दिन उन लोगों को अपने एग्जामिनेशन सेंटर्स पे गलत पेपर दे दिया गया और जब गलत पेपर दिया गया तो बच्चों को काफी दिनों, काफी टाइम तक, लगभग 45 मिनट्स तक उन्हें इंतजार कर, वो उस पेपर को सॉल्व कर रहे थे। थोड़ी देर के बाद यानी कि आफ्टर 45 मिनट्स उन्हें दूसरे एक्चुअल पेपर दिया गया और ठीक 3 घंटे 20 मिनट में उनके पेपर्स दे लिए गए। बात एक ये है। अब वहाँ पर क्या है कि बच्चों का डिप्रेशन लेवल बहुत हाई है और वहाँ के जो पेरेंट्स और बच्चे हैं वो काफी अपसेट्स हैं और कुछ बच्चों की तो तबीयत भी खराब हो चुकी है। ऐसे केसेस में NTA को चिट्ठी लिखी गई है, एनडी, Ndtv ने काफी फोकस्ड वे में इसकी खबर को अपने चैनल्स पे, अपने न्यूज पोर्टल्स पे उसे पब्लिश कर रही है, फोकस्ड कर रही है, सर्वे रिपोर्ट्स दे रही है, फीडबैक्स दे रही है। इनफैक्ट अगर दूसरी बात देखी जाए तो आपको ये भी पता है कि ये तो थी गलत पेपर का। दूसरी खबर यानी कि जो राजस्थान और पटना, ये दो स्टेट में जो Paper Leak हो गए थे, और आपको ये भी पता है कि पटना में जो पुलिस ने, एसआईटी टीम ने जिन लोगों को अरेस्ट की है, उनका दावा है कि सैटरडे इवनिंग में उन्हें ये पेपर मिल चुका था। इनफैक्ट शायद दैनिक जागरण की खबर की बात की जाए तो यूपी से उस पेपर को 50 करोड़ रुपीस में परचेज किया गया था और उस पेपर को बिहार में बच्चों को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था। आई थिंक 40-40 लाख रुपीस में एक एक बच्चों को पेपर दिया गया था और ये सारे बच्चों को इकट्ठा करके उन्हें एक दिन पहले सारे आंसर्स को उन्हें दिखाकर, समझाकर, पढ़ाकर और उन्हें सेंटर पे भेजा गया था। सेम ऐसी ही खबर आपको राजस्थान से भी मिली है। राजस्थान में भी बहुत सारे बच्चों को ने इस तरह के माल प्रैक्टिसेस में यानी कि Paper Leak में इन्वॉल्व हुए हैं और वहाँ पर भी पुलिस ने बहुत लोगों को अरेस्ट की है और किंग पिन जो मेन एक्चुअली जहाँ से ये Paper Leak हुआ है उनकी भी तलाश हो रही है। इन द मीन टाइम अगर देखा जाए तो बच्चे क्या करें, बच्चे बहुत ज्यादा परेशान हैं। तमाम बच्चे अपने इस एग्जामिनेशन के नंबर्स को लेके आप सभी ने बहुत हार्डकोर मेहनत की और तब जाकर आपको एक नंबर्स आने की उम्मीद थी और फाइनली यहाँ पर हुआ ये कि पेपर्स लीक हो गए और आप सब परेशान हैं। अब देखा जाए तो जागरण का अगर खबर देखें तो जागरण में राहुल गांधी जो अपोजिशंस के लीडर हैं, फेमस हैं, उनका भी ये एक स्टेटमेंट है इस Paper Leak को लेके और वो चाहते हैं कि री एग्जामिनेशन हो। और इनफैक्ट इन सारी चीजों के बाद अगर आप ध्यान दें तो हमारी NTA ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट्स पे जो खबर दी है वो डिनाइड करती है कि हमारे कोई भी Paper Leak नहीं हुए हैं। तो दरअसल अगर NTA डिनाई करती है कि Paper Leak नहीं हुए हैं, कोई मिसमैनेजमेंट नहीं हुई है, और खबरें ये भी आ रही हैं कि बिहार और राजस्थान में Paper Leak हुआ है, 24 आवर्स पहले पेपर मार्केट में आ चुका था, जो किंग पिन थे वो अपने नेटवर्क्स में लोगों को सप्लाई किया। तो इन सारी चीजों को देखते हुए Ndtv ने एक मुहिम चलाई है और उनका मुहिम है कि ये इंफॉर्मेशन मैक्सिमम लोगों तक पहुंचे, जिससे कि ये खबर NTA तक पहुंच जाए। और उनका मुहिम है जस्टिस फॉर NEET twenty, NEET 2024 स्टूडेंट्स। तो मेरे बच्चों, इसी बेसिस पर मैंने भी ये वीडियो बनाया है और आपसे मेरा रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को मैक्सिमम लोगों तक शेयर कीजिए, जिससे कि NTA को ये बात समझ में आए कि उन्होंने गलत किया है और उस पूरे सिस्टम में जो गलतियां हुई हैं उसको सुधार किया जाए, चाहे बोनस मार्क देकर दिया जाए या फिर री एग्जामिनेशन कंडक्ट किया जाए। आपका विचार इस मामले में क्या है, आपकी सहमति क्या है, कमेंट करके मुझे जरूर बताइए। और अगर आपको ये लगता है कि री एग्जामिनेशन होना चाहिए, जस्टिस मिलना चाहिए उन तमाम पेरेंट्स और बच्चों को जिन्होंने NEET 2024 में पार्टिसिपेट किया था और उनके साथ गलत हुआ है, तो प्लीज इस वीडियो को मैक्सिमम अपने ग्रुप और चैनल्स और जितने भी फेसबुक सोशल मीडिया है वहां शेयर कीजिए, जिससे कि ये इंफॉर्मेशन वायरल हो और लोगों तक पहुंचे और ये समझ में आए कि NTA को कुछ डिसीजंस लेने हैं। इनफैक्ट मैं आपको एक गुड न्यूज ये भी बता दूं कि फोर्थ जून तक NTA शायद इसमें कोई एक्शन ना ले, क्योंकि उस दिन फाइनल डिसीजंस आने हैं लोकसभा का, उसके बाद हो सकता है NTA डिसीजन ले। लेकिन ये खबर वहां तक पहुंचनी बहुत जरूरी है कि पब्लिक नाराज है। Thank you, best wishes. देखिए आगे कि NTA क्या करती है।